हलो दोस्तों आज है 30 अपरेल दोजार चोबीस मंगलवार का दिन हिंदी तित्थी वेसाग क्रिशने सस्टिय और सप्तमी और आईए बात करते हैं आज के मुख्य समाचार बड़ी खबरें देश और दुनिया का ताज़ा अपडेट लेकार हाजर हो गए हैं है Bun two y Espa आज का स्पेसल ने वाला है बहुत ही बड़ी और अपको पूरा दियां से आखिर तक जरूर देखना सरकारि मातां ऑर बैणु के लिए युवां के लिए उवां के लिए बरोज़गार हो के लिए और आम जनता से जुड़ए कई बड़े बहुत ही मज़े आने वाला और ये वीडियो आपको पूरा आखिर तक देखना है और उसके बाद आप एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर करिएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा अना तो बिना टाइम विलम के सुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी कबार बैंक नहीं सब्सक्राइद दी गई हैं और सुधारात्मक कदम उठाने और अत्रिक्त सुल्क लोटाने के निर्देश दी हैं जो उल्टा फुल्टा ब्याज लगाते हैं उनके लिए बड़ा अलर्ट है आर्भी ने परिपत्र जारी किया और कहा कि ये जो निर्देश से वो ततकाल प् होगा ग्राकों को छोटे-चोटे एक स्रुमे जो नियम सरते हैं उन पर भी लगाम लगेगी इस तरह के निर्देश सुकरवार को जारी हो गए ते और लोन पर ये कल बड़े निर्देश जारी हुए इस निर्देश तो जारी हुए हैं इसके अलवा आर्भी आने बड़ा क एक सर्वे हुआ जिसमें बड़ा दवा क्या गया कि artificial intelligence की दोड में भारत सबसे उपार हैं अमेरिका और ब्रिटेन तक पीछे छूट गए हैं भारत सिंगापूर, United Kingdom और संक्तराज अमेरिका जिससे देश AI अपनाने और innovation में अग्रणी हैं अब साइबर अमलू पर कसेगी नक और privacy को सुरक्षित रखेगा UK के इस कानून के तरद internet से जुड़ेवे सभी smart device में कम से कम standard सुरक्षा दी जाएगी और इस कानून को सोमवार से लागू भी कर दिया गया है हाना और बड़ी खबर आ रहे हैं दिल्ली हाई कोट ने प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी पर 6 साल क सुमवार को महरास्ट में राजनीतिक प्रतिद्वंदियों पर भी निसान साधा पियमोदी ने का कि जो प्रतिद्वंदी BJP के नेतरतों वाली सरकार का मुकाबला नहीं कर पा रहे हैं वे अब टेकनोलोजी का दुरूपयों कर रहे हैं टेकनोलोजी का इस्तेमाल करके ये लोग मेरी आवाज में फर्जी वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर वाइरल कर रहे हैं जिससे खत्रा पेदा हो रहा है। प्यम होदी ने दावा किया कि अगले एक मैने में बड़ी गटना करने की योचना है। समाज को ऐसे फर्जी वीडियो से बचाना हमारी जिम्मेदारी हैं। ग्रिया मंतरी का विपक्स पर जोरदारमला। बड़ी खबर आ रही हैं वितमंतरी निर्मला सितारमने का कि जीडिपी बड़ाने के लिए जमिनी इस्तर पर काम करना पड़ता है। वितमंतरी ने अर्थ व्यवस्ता को लेकर रेटी पड़नी की है। दिल्ली सराब निति केस में अर्विंद कजरिवाल ने अपनी गरपतारी के किलाब सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने केजरिवाल से पूछा कि सम्मन नजर अंदाज क्यों किये। जमानत के लिए आवेदन क्यों नहीं किया। 9 अपरेल को दिल्ली हाइकोर्ट ने केजरिवाल की गरपतारी को सही बताया था और साथ ही का था कि एडी के पास गरपतारी के परियाप्त सबूत है। मालदीव में भी MDH एवरेस्ट मसालो की बिक्री पर रोक कीटना सखोने का आरोव। होंग कोंग और सिंगापूर में बैन भारत और अमेरिका में जान चल रही है। ब्रामक विग्यापन केस की वज़े से फैसला लिया गया। इसके बाद मोसमी इनिफलेंजा की वर्तमान स्थितियों का आकलन करने के लिए अभी हाले में रहवार को स्वास्ते सेवा मानी दे सके द्यक्सता में एक समिक्सा बैटक हुई थी। दोस्तो बड़ी खबर जो बहदी चोका देने वाली है। कोड के दस्तावेजू के हवाले से एक रिपोर्ट तयार की हैं जिसमें बाते सामने आई हैं। और बड़ी खबर केंदर के बाद अब 21 राज्यों ने बड़ा एलान किया है। प्रदेशू ने मोटर विकल या रोल टेक्स में चूट का एलान किया। यानि स्क्रेप करने के बदले नई कार खरीदने पर 25 प्रतिशत तक और कोमर्शल विकल पर 15 प्रतिशत की चूट मिलेगी। बड़ी खबर आ रही है करमचारियों के लिए बड़ी कुछ कबरी। केंदर करमचारियों से जुड़ाए मैं तो बन अपडेट हैं कार्मिक मंतरला के आदेश केनुसार। केंदर सरकार ने केंदर करमचारियों के बच्चों के सिक्सा बत्ते C.E.A. और होस्टल सब्सिडी की सीमा को बढ़ा दिया। सरकार ने ये कदम 1 जनवरी 2024 से प्रभावी हुए मैंगाई बत्ते को बढ़ाने की गोस्टना के बाद उठाया। साल 2018 के दिसा निर्देसों को देखते हुए जब भी मैंगाई बत्ते हैंने डिये में 50% की वर्दी होगी। हर बार स्वथाई बच्चों के सिक्सा बत्ते और होस्टल सब्सिडी में 25% के बढ़ोत्री हो जाएगी। केंद्रिय करमचारियों के दिव्यांग बच्चों के लिए सिक्सा बत्ता सामने से दोगुना होगा। कनडाई पीम के सामने खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे भारत ने कनडाई राजदूत को तलब किया है। ग्लोबल वार ने दुनिया की टेंसन बढ़ाई है और दुनिया के साथ साथ इंडिया की टेंसन भी बढ़ी है। फियो की एक रिपोर्ट है जो बड़ी मत्पून है। दुनिया में दो अलग अलग मोर्चू पर चार देश युद लड़ रहे हैं और इसका प्रभाव लगबग पूरी दुनिया में देखने को मिल रहा है। जुड़ी एक बड़ी खबर आ रही है। चंद्रियान तीन अंत्रिक्स में कच्रे से टक्रा कर नस्ट हो सकता था। विग्यानिकू ने लॉंचिंग में चार सेकंड की देरी करके इसे बचाया था। इसरो की रिपोर्ट में बड़ा कुला सा हुआ है। विग्यानि भारत का जो चंद्रियान तीन लॉंच वा था ना दोस्तों ये स्पेस क्राप्ट चांद पर पहुँचने से पहले ही अंत्रिक्स में कच्रे और सेटलाइट से टक्रा कर नस्ट हो सकता था। लेकिन इसरो के विग्यानिकों ने इस से बचने के लिए लॉंचिंग चार सेकेंड देरी से की थी। और ये बात अब एक रिपोर्ट में सामनी आई है। कोटला सीबी आई जांच पर सुप्रिम कोट की रोक लग गई है। लेकिन 26,000 सिक्सकों की नियुक्ति रद करने पर कोई रोक फिलाल नहीं लगाए गई है। कि राप बनने की राप पर निकल पड़ा है और इसका कारण भी हैं अमेरिका और यूरोप चीन से इसकी मोनोपोली खतम करना चाहती है। डिमांड को पूरा करने के लिए ऐसे देश की जुरत है जहां पर इसकी ज्यादा से ज्यादा मिनुफ्रेक्चरिंग यूनिट लगाए जा सके है। रामलला के दर्सन करने आये दो सरदालों की जान चली गई। दरसल वीशन, गर्मी और प्रचंड धूप अब जान लेवाद साबित हो रही है। दिन का तापमान तयालेश डिग्री तक पहुंच रहा है। और इसलिए सोमवार को रामलला का दर्सन करने आये दो सरदालों की जान चली गई। चारधाम यत्रा के लिए अभी तक 16,37,000 यत्री रेजिस्टेशन करवा चुके हैं। उत्राखंड में चारधाम यत्रा को लेकार इस बार यत्रियों में गजब का मावल और उत्सा देखा जा रहा है। और अभी से होटल, हैली टिकेट और वान बुक होने लगे हैं। उत्राखंड की विश्व प्रसिद्द चारधाम यत्रा 10 माई से विदिवत सुरू होने वाली हैं। राउल गांधी 6 माई को जाब हुआ, 7 माई को बढ़वानी आएंगे। थर्ड फैज में कॉंग्रेस लेडर्शिप के दोरे बढ़े हैं। मुरेना में प्रियंक के रोड्सो की टाइमिंग भी बदली गई हैं। रोड्सो पहले सुबह 11 बजे प्रस्ता भी था, अब इसका समय दो पर 4 बजे किया जा रहा है। इस तरह के अपडेट्स हैं। दो माई को प्रियंक का गांधी का मुरेना में रोड्सो होना है। राउल गांधी ने का कि 50% से ज़्यादा का रिजर्वेशन देंगे, बिलासपूर में का सरकार आते किसनों का कर्ज माफ होगा, MSP का कानून बनाएंगे। NCRT किताबों में हर साल बदला होगा, सिक्सा मंतरला ने का, जरुरत के हिसाब से सिलेबस अपडेट करें। यानि अब NCRT किताबों का सिलेबस हर साल बदला जाएगा, सिक्सा मंतरला ने हर साल NCRT किताबों का रिव्यू करने और जरुरत के हिसाब से अपडेट करने को का है। पलट दिया, महिंद्रा SUV 3100 भारत में 7,49,000 रुपे में लौंच हो गई है, बाकी के और खर्चे तो अलग से लगें गई, पनवरमेक सनरूप वाली भारत की ये पहली कॉंपक्ट SUV होगी, किसान अंदुलन के चलते ट्रेन व्यवस्ताइं पूरी तरह से डगमा गगा गई ह दिल्ली, यूपी और हर्याना की तरफ से पंजाब और जम्मू की तरफ जाने वाली, सभी ज़्यादातर ट्रेने प्रवायत हो रही हैं, जिसका खाम्याजा यात्रियों को भुगतना पड़ रहा है, संबू स्टेशन पर किसान भाई डटे होए हैं, पंजाब जम्मू जान विकास आयोग की और से आयोजित कारिकरम में सिर्कत करेंगी, प्रतियों की परिक्साओं की तैयारी करें विद्यारतियों के लिए, इस खबर से पेपर में एक से दो सवाल बन सकते हैं, ध्यान दीजेगा, अना और बड़ी खबर आ रही हैं, टेसला का फुल सेल्फ विंग सोप्ट्वेर चीन में जल्दी लॉंच होगा, मस्क की यात्रा के समय कमपनी को पर्मिशन मिली, ओला के सीओ हैमन्त भक्सी ने इस्तिपा दे दिया, जनवरी में कमपनी जोईन की थी, आई पीओ की तैयारी के बीच कमपनी छोड़ दिये, सेर मार्केट न्यूज अ बड़ा देखने को मिली, एक माई को आएगी महतारी वंदन योजना की तीसरी किस्त, सितर लाख मेलाओं के बेंग खातों में 11,000 रुपे जमाऊंगे, करीब 655 करोड रुपे ट्रांसपर होंगे, 36 गड़ सरकार की ये मत्वा कांक सी महतारी वंदन योजना, जिसकी तीसरी 21 माई यानी कल आने वाली है, जारखन के 11 जिल्लों में हीट वेव का अलट है, 14 में पारा चालिस के पार, जारखन में सरकार ने बड़ा अपडेट दिया, बच्चों को रहा दी गई है, जारखन में बड़ती गर्मी के बीच, केजी से लेकर 8 वी तक के स्कूल बंद सिक्सक उनको काम करना पड़ेगा, बच्चों के लिए अवकास रहेगा, 36 गड के 9 जिल्लों में अंदर और बारिस के चेतावनी, दूर्ग और बस्तर संबाग के जिल्लों में अगले 2 दिन तक बुंदाबंदी के आसार है, वह आपको बता दें, 36 गड में ड्राइ आइस खाने से बच्चे की जान चली गई, कई बच्चे बिमार हो गए, साधी समारों में बर्फ समझ कर ये निगल गए थे, इवेंट टीम ने स्टेज के पास फेक दिया था, खुले में फेकने के वज़े से कई बच्चों ने इसे निगल लिया और उनकी तबियत विगड गई, दिल्ली बच्चे की जान चली गई, कई जिलों में स्कुलों की चुट्टियां भी कर दी गई, लेह मनाली में भी भारी बरबारी देखने को मिली, 6000 टूरिस्ट का रेस्क्यू किया गया, नेशनल हाईवे भी बंद हो गया, यानि भारी बरबारी के कारण लेह और मनाली में हालात ब लोटल के पास 1000 से अधिक वान 6000 लोग परेटक फस गयते हैं इनको सुरक्सित बचा लिया गया है 600 वान और 3500 परेटक सुरक्सित से इसके लिए रेस्क्य ओपरेशन जा रही है सुरक्सित स्थानू पर ही परेटक रहे हैं यत्रा का जोखिम नाल है पंजाब में 1 माई को दूर दिवस हर साल 1 माई को मनाये जाता है ना और बड़ी ख़बर देख पा रहे हैं पसी बी आठवी और बार्वी का रिजल्ट आज गोसित हो जाएगा पंजाब स्कूल शिक्सा बोर्ड की तरप से मंगलवार को क्लास एट और वालत का रिजल्ट गोसित हो रहा है रिज दूनों एक्जाम में अब नहीं होगा नुर्मलाइजेशन ऐसा बड़ा प्रेट सामने आ रहा है इसके लबाग कोलकाता ने दिल्ली को सीजन में दूसरी बार हरा दिया है आई पील दोजार चोबीस के से तालिस वे मुकाबले में दिल्ली के बिटेल्स को साथ विकेट से कोलकाता नाइट राइडर्स ने जीत आसिल किया है वहीं जरूरत की खबर है कुरसी पर बेटे बेटे भी आप कुछ एक्सेसाइज कर सकते हैं एक ही जिगा बेठे रहना दस सिग्रेट पिने के बराबर खतरनाक बताया गया बोड़ी मुवमेंट होना जरूरी है टी ट्व भवन मालिक 15 जुलाई तक संपतिकर जमा कर सकेंगे बिहार में गर्मी की चुट्टी में सरकारी स्कुलों में मीसन दक्स और विशेष ककसाई चल रही हैं शिक्सव विभाग ने विद्यालाइस से बिना सूचना के अनुपस्रिद रहने पर पटना जिल्ले के 48 सिक्सगों क एक दिन का वेथन काटने के निर्धिस दिया हैं प्रसासन ने निर्धिश दिया हैं कि आगे बी एक कारवाय जारी रहाईगी उत्तर पर देश से एक कारवाई हुई हैं प्रसव पीडिता के इलाज में लापरवाई बरतना एक चिकित्सक को भारी पड़ गया जिलाव बोगता विवाद प्रतितोस आयोग ने पीडित को 45 लाक रुपे सत्य पूर्ती के रूप में देने का आधे सुनाया है इलाज के दोरान आथ कट गई थी ब रिपोर्ट के मुताबिक प्रमुक सहरू में ओसत किराया बढ़ गया और किराया आए भी लगातार बढ़ रही हैं इस कारण निवेशकूं की यहां तगडी कमाई भी हो रही हैं प्रोपर्टी पर मिलने वाला रेंटल आए बढ़ गया नोईड़ा उत्रोटी ने बढ़ाक अब यहां बनेगा इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम 300 क्रोड रुपे खर्च होंगे अब जल्दी MSJ कोलेज भरतपूर के खेल मेदान पर अंतर राश्ची स्तर के मानकों के नुसार फिल्ड और खेल के अतियादुनिक व्यवस्ताओं से सुसजित क्रिकेट स्टेडियम बन कर तैयार होगा भरतपूर क्रिकेट स्टेडियम से जुड़ा अपडेट हैं बंगलादेश हाई कोट ने बड़ा फैसला सुनाया हीट वेव के चलते देश के सभी स्कूलों को बंद कर दिये जाएगा ताकि विद्यार्तियों को कुछ रात मिले हीट वेव के चलते मोयू साइन हुए है देहरा दून में जुग्यों में आग लगने से हरकम मच गया मजदूर तार जलाकर तांबा निकाल रहे थे 22 जोपनिया जलकर राख हो गई कई सिलेंडर भी फट गए मध्यपरदेश से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है मध्यपरदेश के प्राइव प्रक्रिया में एकल फीट के फैसले को चुनोती दिने वाली अपील खारिच करते हुए है सपस्ट किया कि राज्य में एनम नियुक्ती पूर्व की बाती नियम और अंकु के अधार परी होगी 18 अप्रेल 2024 को आदे सुरुक्सित रख लिया गया था जिससे सोमवार को सुना इसकी जनकारियां भी मोबाइल में मेसेज के जरिये पहुंच पाएगी कोरोना मामारी के दोरान टीका करण में सफल साबित हुए कोविन एप की तरही अब टीका करण की व्यवस्ता मजबूत करने के लिए सरकार ने यूविन एप लागू किया और अब चलते चलते बात कर लेते हैं गोल्ड प्राइस टूडे सिल्वर प्राइस टूडे सोने चांदी के भाव सोने और चांदी की केमतों में गिरावट देखने को मिली हैं सोमवार को सोना 209 रुपए सस्ता होकर 32,249 रुपए प्रती 10 ग्राम पर रा चांदी 460 रुपए सस्ती हुए और यह 8914 आखा जाए कौन-कौन की कबरें इसमें ज्यादा सामिल की जाए ऐसा सुजाव में जरूर दीजेगा अना और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों मित्रों और जान पचानवालों के साथ भी जरूर जरूर सेर कीजेगा ताकि आप लोगों से हमें जदा से ज़या प्यार और सपोर्ट मिले और हम हर रोज आपके लिए ऐसी ताजा खबरें लाते रहें एक और नई जानकारी नए टोपिक और नए वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जै स्री राम जै हनुमान